गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो bank nifty के अंदर हमें गैप अप नजर आ रहा है, तो यहाँ पे हम कैसा ट्रेड मार्केट के अंदर ले सकते हैं। देखिए ज़्यादा कुछ तो यहाँ पे समझ नहीं पाएंगे कि कौन कहाँ पे कैसे काम करने वाला है, लेकिन एक बात समझ में आ रही है कि आसपास 48,000 का लेवल है, तो इसके ब्रेकआउट के लिए हम काम करने वाले हैं। तो बाय वगैरह का ट्रेड यहाँ पे बनाया जा सकता है bank nifty के अंदर। अगर हम nifty की बात करें तो यहाँ पे सिचुएशन ऐसी है कि गैप अप काफ़ी ज़्यादा है, तो अगर यही गैप मुझे bank nifty के अंदर साथ के साथ में मिल जाता फिर तो एक सेल का ट्रेड मार्केट के अंदर बन सकता था, लेकिन अकेले nifty में मैं काम नहीं करता हूँ, तो यहाँ पे सेल का नहीं, यहाँ पर भी बाय का ही प्लान रख लेते हैं, क्योंकि वहाँ पे आसपास एक लेवल है, मे बी हम ब्रेकआउट का चांस ले सकते हैं। तो यहाँ पे मार्केट के अंदर हम पोजीशन बनाने वाले हैं। मार्केट के अंदर सेलिंग हुआ, उसके बाद कहीं ना कहीं छोटा सा बाइंग आने की कोशिश कर रहा है। देखते हैं ये कैसे रिएक्ट करता है मार्केट इसके अकॉर्डिंग। अभी ऊपर चलने दीजिए क्योंकि काफ़ी स्पेस है हमारे पास। अगर बाइंग में जाएगा तो 48,000 का ब्रेकआउट हम देख रहे हैं मार्केट के अंदर, अगर ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो। तो यहाँ पे हम मार्केट के अंदर पोजीशन बनाने वाले हैं। nifty और bank nifty दोनों में कंटिन्यू हमें सेलिंग नज़र आ रहा है। अब एक सपोर्ट के आसपास मार्केट ने अपसाइड का मोमेंटम करना तो शुरू किया है और I hope ये एक सपोर्ट वगैरह का ब्रेकडाउन मार्केट ना करे, तभी हमारा ये पोजीशन सही जाने वाला है, अदरवाइज हम मार्केट के अंदर ट्रैप हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पे कॉल वगैरह में जाने की कोशिश करता हूँ। 900 क्वान्टिटी मार्केट के अंदर रख लेते हैं, उसके बाद हम सेकंड पोजीशन बनाएंगे, 900 क्वान्टिटी यहाँ पर बाय करेंगे और फाइनली अपना nifty का भी पोजीशन बना सकते हैं। अब देखिए थोड़ा सा खतरा इस बात का है कि सपोर्ट वगैरह के नीचे जाते ही मार्केट के अंदर हमें प्रॉब्लम होना शुरू हो जाएगा। अदरवाइज देखिए मार्केट के अंदर हमें क्या नज़र आ रहा है, 48,000 का एग्जैक्टली रेजिस्टेंस लेते हुए कंटिन्यू सेलिंग मार्केट करता हुआ नजर आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे तो किसी ने मे बी सेल नहीं किया होगा, लेकिन यहाँ पे ट्राई किया होगा, यहाँ पे ट्राई करना शुरू कर दिया होगा, और अगर यहाँ पे भी ट्राई नहीं किया तो क्लोजिंग प्राइस के बाद तो डेफिनेटली कुछ लोगों ने सेलिंग करना शुरू किया होगा। तो मार्केट के अंदर उनके हमें एसएल मिल सकते हैं और उनके एसएल अगर मार्केट में तभी मिल पाएंगे और तभी मार्केट में उनको कैप्चर करेगा अगर ये सपोर्ट वगैरह का ब्रेकडाउन नहीं करता है। अगर ये सपोर्ट वगैरह के नीचे काम करेगा तो फिर यहाँ पे जो बाय वगैरह करके बैठे ना उनको प्रॉब्लम होना शुरू हो जाएगा। अदरवाइज पहले तो हमें नज़र आ रहा था कि मार्केट ने वैसे तो 48,000 के आसपास से सेलिंग होना शुरू हुआ है, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा लोगों ने सेल नहीं किया होगा। क्यों नहीं किया होगा? क्योंकि मार्केट कंटिन्यू ऊपर जा रहा था। लेकिन करंट सिचुएशन में काफ़ी देर तक मार्केट के अंदर कंटिन्यू में सेलिंग नजर आया है, तो यहाँ पे कुछ सेलर मार्केट के अंदर आए होंगे और अगर नहीं आए हैं और हम कुछ गलत समझ पा रहे हैं मार्केट के अंदर कि रिटेल ने सेल यहाँ पे नहीं किया है, केवल यहाँ पे बाय का थिंकिंग बना के बैठे, तो मे बी मैं भी गलत हो सकता हूँ। तो उस वजह से हम क्या हो सकते हैं, अगर सपोर्ट वगैरह के नीचे काम करेगा तो कहीं ना कहीं लॉस का लिमिट हमारा पहुंच जाएगा, वहाँ पे हम पोजीशन काट के मार्केट के अंदर निकल जाएंगे। अदरवाइज मार्केट ने देखिए कहीं ना कहीं सेलर की पोजीशन को क्रिएट करने का अच्छा कोशिश किया है, कंटिन्यू सेलिंग नजर आया। अब मार्केट के अंदर हमारे पास एक सपोर्ट वगैरह के आसपास अवेलेबल है, दूसरा nifty के अंदर भी ठीक ठाक सेलिंग आ चुका है, तो यहाँ से भी हम कुछ अपसाइड का मोमेंटम एक्सपेक्टेड कर सकते हैं।
ज़्यादा तो नहीं तो कुछ ना कुछ हायर पॉइंट के आसपास से एक रिट्रेसमेंट ऐसा कुछ हम एक्सपेक्टेड कर सकते हैं। इससे ज़्यादा तो मैं भी नहीं सोच पा रहा हूँ क्योंकि सेलिंग काफ़ी ज़्यादा है। अब यहाँ पे हम 48,000 के लिए फाइट नहीं करेगी, 48,000 का ब्रेकआउट मार्केट करेगा, वो तो यहीं कहीं से अगर कोई अच्छा कैंडल बनता तब तो कर सकता था, अदरवाइज मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं सेलिंग वगैरह आ सकता है। अगर सपोर्ट वगैरह नीचे काम करेगा तो फिर क्या होगा, यहाँ पे जो बाय वगैरह करके बैठे ना, जैसे यहाँ पे किसी ने बाय किया, यहाँ पे किसी ने बाय किया, यहाँ पे किसी ने बाय किया, तो उन्होंने अपना पोजीशन काटा नहीं है, और अगर काटा नहीं है तो कहीं ना कहीं अब वो क्या हो जाएंगे, जैसे लो वगैरह क्रॉस करेगा ट्रैप होना शुरू हो जाएंगे, फिर मार्केट के अंदर ज़्यादा ही सेलिंग हमें देखने को मिल सकता है, तो उसमें हमारी सिचुएशन ख़राब हो सकती है। तो हो जाए तो हो जाए, अब क्या कर सकते हैं। इसी प्रकार का ट्रेड यहाँ पे बन पा रहा था, सेल मैं नहीं कर पाया। nifty में अगर जैसा ओपनिंग था, अगर ऐसा bank nifty में सेलिंग अपना गैप ओपन होता तब मैं एक सेलिंग एक्सपेक्टेड कर रहा था, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा सा गलत मार्केट के अंदर थिंकिंग था मेरा कि 48,000 का मार्केट जल्दी से ब्रेकआउट करेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, कंटिन्यू हमें सेलिंग मार्केट के अंदर मिल गया। खैर कोई बात नहीं, अभी भी ठीक ठाक ट्रेड हमारा हो सकता है अगर मार्केट यहीं से अपसाइड का मोमेंटम करे, और अगर नहीं करता है तो फिर हम देख लेंगे जो भी हमें मिलेगा लॉस वगैरह तो लेके निकल जाएंगे। तो यहाँ पे मार्केट के अंदर अपना लॉस वगैरह नज़र आना शुरू हो चुका है। अचानक से मार्केट के अंदर जो सेलिंग का कैंडल बना है उससे काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए खतरा बढ़ चुका है। देखते हैं रिकवरी वगैरह तो कम ही चांसेस अब नज़र आ रहे हैं, हो जाए तो हो जाए, अदरवाइज चांस बहुत कम है। यहाँ पे लॉस वगैरह हमारा हो सकता है, उसके लिए हमें प्रिपेयर रहना होगा, और अगर प्रॉफिट हो जाए तो बहुत दूर होगा प्रॉफिट, तो अभी तो आसपास भी नहीं है प्रॉफिट के। तो वेट करते हैं, देखते रहते हैं कि मार्केट के अंदर क्या होता है। तो यहाँ पे मार्केट के अंदर एक सेलिंग आया था, वो तो कहीं ना कहीं रिकवरी में कन्वर्ट हो चुका है। प्रीमियम थोड़े बहुत कम हुए थे, अब रिकवर हो चुके हैं, अच्छी बात है। देखते हैं क्या होता है, अभी कुछ कहा नहीं जा सकता क्योंकि छोटा मोटा रिट्रेसमेंट होकर दोबारा से अगर सेलिंग में आ जाएगा वो भी ठीक नहीं है हमारे लिए, और अदरवाइज तो हम काम कर ही रहे हैं, मार्केट के अंदर देख रहे हैं। पहले प्रॉफिट नज़र आ जाए तो अच्छी बात है, अगर लॉस नज़र आएगा तो वो भी हमें निकालना ही होगा। तो यहाँ पे मैं प्रॉफिट तो नज़र आ रहा है, लेकिन nifty में जिस प्रकार का मोमेंटम आया हुआ है bank nifty में वैसा कुछ नहीं है। यहाँ पे मैं ज़्यादा तो नहीं, 40 से 50 पॉइंट अगर और एक्स्ट्रा मिल जाएंगे तो टारगेट हमारा हिट हो जाएगा। अदरवाइज़ क्या होता है, एक इंडेक्स अगर ज़्यादा ही बढ़ जाता है तो दूसरा इंडेक्स इतना बढ़ नहीं पाता, उसमें क्या हो जाता है फिर यहाँ पे भी बाय वगैरह करने के लिए दूसरे लोग आ जाते हैं, क्योंकि nifty में तेज़ी का मोमेंटम आता है उसमें वो काम करते नहीं कि मोमेंटम मिस हो गया, फिर जो मोमेंटम मिस नहीं होता वहाँ पर वो काम करते हैं, और अगर वहाँ पर काम करेंगे तो फिर हमारे लिए कहीं ना कहीं समस्या बनने वाली है। देखते हैं, जब तक कोई मेजर सेलिंग नहीं आया आता, कोई बड़ा सा कैंडल ऐसा यहाँ पे नहीं बनता, तब तक तो खतरा नहीं है। अगर यहाँ पे दोबारा से ऐसा कोई कैंडल बन गया तो खतरा बढ़ जाएगा, और लोअर पॉइंट के बाद तो कहीं ना कहीं लॉस का लिमिट हमारा पहुंच जाएगा, और यहाँ से ब्रेकआउट वगैरह हो जाता है 40 से 50 पॉइंट का और मोमेंटम मिल जाता है इस जोन से, तो कहीं ना कहीं टारगेट भी हिट कर सकते हैं। चाहे वो ट्रैपिंग करने के लिए भी करे, चाहे वो रिट्रेसमेंट करने के लिए करे, कुछ भी करे, एक मोमेंटम हमें दे दे 40 से 50 पॉइंट का, तब तक अपना काम बन जाएगा। nifty भाग रहा है, लेकिन यहाँ से भी सेलिंग आना कोई बड़ी बात नहीं होगी। bank nifty ऑलरेडी एक नेगेटिव जोन में है और प्रीमियम बढ़ रहे हैं, लेकिन कम होने में टाइम नहीं लगेगा अगर मार्केट के अंदर सेलिंग आना शुरू होगा। देख रहे हैं, कोशिश तो अच्छी है हमारी, लेकिन ख़राब होते भी टाइम लगेगा नहीं अगर मार्केट के अंदर सेलिंग आ जाएगा।
तो यहाँ पे हम अपना पोजीशन वगैरह काट लेते हैं। अब लॉस बढ़ाने से कोई बेनिफिट तो हमें मिलेगा नहीं, और मार्केट में जो अपसाइड का मोमेंटम आया था nifty में वो भी कंटिन्यू गिरना शुरू कर चुका है, और bank nifty ने भी सपोर्ट वगैरह के दोबारा से नीचे काम करना शुरू कर दिया है। एक बार तो हमने थोड़ा सा देख लिया था कि मार्केट कोई बात नहीं, लेकिन दोबारा से अगर नीचे आ रहा है तो कहीं ना कहीं ज़्यादा ही सेलिंग में जा सकता है। बात कर लेते शुरुआत में हमने पोजीशन क्यों बनाया था। देखिए अगर कोई बड़ा गैप अप bank nifty में और मिल जाता, जैसे nifty में एक अच्छा गैप अप था, अगर यहाँ पे भी कोई अच्छा गैप अप देखने को मिल जाता, एक सेलिंग का मोमेंटम मैं भी एक्सपेक्टेड कर रहा था। लेकिन क्या हुआ, 48,000 के नीचे जब ओपनिंग में देखने को मिला तो मुझे लगा कि छोटा मोटा सेलिंग आएगा, लेकिन रिकवरी में मार्केट कन्वर्ट हो जाएगा। मैं वेट कर रहा था जैसे कोई अच्छा सा कैंडल बनेगा उसके फॉर्मेशन होते मैं तुरंत कॉल का पोजीशन बना लूंगा। लेकिन nifty में गैप अप था तो थोड़ा सा मैंने वेट एक्स्ट्रा कर लिया कि कैंडल वगैरह, अदरवाइज तो मैं विदाउट कैंडल भी बना लेता। उसके बाद मार्केट के कंटिन्यू सेलिंग देखने के बाद जैसे क्लोजिंग प्राइस के नीचे काम करना शुरू किया, सपोर्ट वगैरह लेता हुआ मुझे नजर आया, मैंने तुरंत यहाँ पे कॉल का पोजीशन बनाया। थोड़ा बहुत लॉस नजर आया, उसके बाद मोमेंटम ठीक ठाक अपसाइड का चलना शुरू हो चुका था, प्रीमियम वगैरह भी बढ़ रहे थे। 40 से 50 पॉइंट का मोमेंटम और कर देता तो मे भी टारगेट अच्छे से हम बुकिंग कर लेते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया। मार्केट के अंदर यहाँ पे भी सेलिंग आ गया और nifty ने जो रिकवरी किया था, अच्छा अपसाइड का मोमेंटम था, वो भी कहीं ना कहीं सेलिंग में कन्वर्ट हो गया। तो हमें ज़्यादा कुछ मिला नहीं, कहीं ना कहीं हमें लॉस के अंदर अपना पोजीशन काटना पड़ा। हाँ, अब यहाँ पे आगे क्या हो सकता है, आगे तो आपको समझ में आ ही, आ ही गया होगा कि कहीं ना कहीं ज़्यादा ही सेलिंग में जाने वाला है। अब तो रिकवरी का प्लान तो बिल्कुल भी किया नहीं जा सकता मार्केट के अंदर, आगे ये एक दो दिन सेलिंग में ही रह सकता है। तो इस प्रकार हम मार्केट को देख पा रहे हैं। अभी तो कहीं ना कहीं हमें लॉस बुकिंग करके भागना पड़ा, अगर हम बैठे रहते तो लॉस ही बढ़ने वाला था। वैसे तो मैं कभी कभार रिस्क ले लेता हूँ, लेकिन रिस्क क्या वही सिचुएशन होता है, शुरुआत में लिया था, सपोर्ट वगैरह के आसपास था, वहाँ पर हम गलत हो गए, उसके बाद जैसे ही दोबारा लॉस नजर आया हमने एग्जिट मार्केट के अंदर किया। तो मेरा थिंकिंग ऐसे था कि 48,000 से तो क्या डायरेक्ट रेजिस्टेंस लेगा, तो मैं कहीं ना कहीं गलत हो गया यहाँ पे। अगर मैं गलत यहाँ पे ऐसा नहीं सोच पाते तो मैं भी कुछ अच्छा कर पाते। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।